Hi everybody, so this is spoken English chart day two. Second day है और तीन चार्ट हैं, तीनों ही चार्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, इन्हें डाउनलोड कर सकते हैं और प्रैक्टिस कर सकते हैं। ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। आज के इन चार्ट्स का सेंस है कि भाई मैं ऐसा करता हूं, तुम ऐसा करते हो, वो ऐसा करता है, हम ऐसा करते हैं, वो लड़की ऐसा करती है, वो लड़का ऐसा करता है। सो जूम इन करते हैं और शुरू करते हैं। अगर मैं ऐसा कोई काम करता हूं तो आप बोलेंगे आई डू दिस। क्या बोलेंगे? आई डू. जैसे मैं English बोलता हूं तो आई स्पीक English. मैं जाता हूं आई गो। मैं डांस करता हूं आई डांस। मैं सोचता हूं तो आई थिंक। अगर मैं ऐसा काम नहीं करता तो मैं बोलूंगा आई डोंट। आई डोंट. जैसे मैं English नहीं बोलता, आई डोंट स्पीक English. मैं घर नहीं जाता, I don't go to home. मैं नहीं बोलता, आई डोंट स्पीक। अगर मुझे अपने आप से क्वेश्चन करना है तो मैं बोलूंगा डू आई डू दिस, मतलब क्या मैं ऐसा करता हूं। जैसे क्या मैं भागता हूं, डू आई रन। क्या मैं खाना बनाता हूं, डू आई कुक फूड। क्या मैं सोचता हूं, डू आई थिंक। ठीक है, नेक्स्ट अगर हम दूसरे के लिए बात करेंगे तो हम बोलेंगे यू। जैसे तुम बोलते हो तो यू स्पीक, तुम सोचते हो यू थिंक, तुम भागते हो यू रन। अगर दूसरा बंदा नहीं करता तो बोलोगे यू डोंट डू दिस। क्या बोलेंगे? यू डोंट डू दिस। जैसे तुम सोचते नहीं हो, यू डोंट थिंक। तुम भागते नहीं हो, यू डोंट रन। तुम बोलते नहीं हो, यू डोंट स्पीक। अगर क्वेश्चन पूछना है कि क्या तुम ऐसा करते हो तो आप पूछोगे डू यू डू दिस। जैसे क्या तुम बोलते हो, डू यू स्पीक। क्या तुम सोचते हो, डू यू थिंक। क्या तुम भागते हो, डू यू रन। ठीक है, नेक्स्ट अगर हम अपने बारे में बात करें तो हम बोलेंगे वी, राइट। क्या बोलेंगे? हम बोलेंगे वी। जैसे हम बोलते हैं वी स्पीक, हम जागते हैं वी वेक अप, हम चप्पल पहनते हैं वी वेयर स्लीपर्स। अगर हम लोग ये काम नहीं करते तो हम बोलेंगे we don't do this, we don't do this. जैसे हम नहीं भागते, वी डोंट रन। हम नहीं लिखते, वी डोंट राइट। हम नहीं वीडियो बनाते, वी डोंट मेक वीडियो। और अगर हमें क्वेश्चन पूछना है कि क्या हम ऐसा करते हैं तो हम बोलेंगे डू वी डू दिस। क्या बोलेंगे? डू वी डू दिस। जैसे क्या हम भागते हैं, डू वी रन। क्या हम जागते हैं, डू वी वेक अप। क्या हम बैठते हैं, डू वी सिट, राइट। अगर बहुत सारे लोग हों, अगर बहुत सारे लोग हैं तो हम पूछेंगे दे, तो बोलेंगे हम दे। जैसे वो लोग भागते हैं, दे रन। वो लोग मूवी देखते हैं, दे वॉच मूवी।
वो लिखते हैं दे राइट, वो पढ़ते हैं दे रीड। और अगर वो लोग नहीं करते कोई काम तो हम बोलेंगे दे डोंट डू दिस। जैसे वो English नहीं बोलते, दे डोंट स्पीक English. वो जागते नहीं है, दे डोंट वेक अप। वो चाय नहीं पीते, दे डोंट टेक टी। अगर हम बात करें कि भाई क्या वो ऐसा करते हैं तो हम पूछेंगे डू दे डू दिस। क्या पूछेंगे? डू दे डू दिस। क्या वो English लिखते हैं? डू दे राइट English. क्या वो बोलते हैं? डू दे स्पीक। क्या वो डांस करते हैं? Do they dance. But guys अब जो मैटर है वो थोड़ा सा अलग हो गया है। अब चीज है ही और शी के लिए। ही और शी मीन्स कोई भी सिंगुलर है, अगर कोई भी पर्टिकुलर इंसान सिंगुलर है तो उसके लिए थोड़ा सा ये सब चीजें चेंज होगी। उसमें फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ई एस लगता है। जैसे वो खाना खाता है तो ही ईट नहीं ईट्स फूड। वो सोचता है ही थिंक नहीं ही थिंक्स। वो बोलता है ही स्पीक्स, राइट। और जहां पर हम अभी तक डोंट का यूज कर रहे थे अब हम करेंगे डजंट का यूज। जैसे वो बोलता नहीं है ही डजंट स्पीक। वो सोचता नहीं है ही डजंट थिंक। वो लिखता नहीं है ही डजंट राइट। अगर हमें क्वेश्चन पूछना है क्या वो ऐसा करता है तो हम पूछेंगे डज ही डू दिस। जैसे क्या वो चलता है, डज ही वॉक। क्या वो गेट खोलता है, डज ही ओपन द गेट। क्या वो ब्रश करता है, डज ही ब्रश। ठीक है, और सेम है शी के लिए भी, क्योंकि शी भी सिंगुलर लड़की है, कोई अकेली लड़की जिसका नाम हमें नहीं पता। जैसे हमें बोलना है वो स्कूल जाती है, she goes to school, go to school नहीं गोज टू स्कूल। ठीक है, वो English बोलती है, she speaks English, she speaks English. वो कपड़े पहनती है, शी वियर्स क्लोथ्स। अगर नहीं करती तो डजेंट बोलेंगे। जैसे वो मेरा लैपटॉप यूज नहीं करती, she doesn't use my laptop. वो English नहीं बोलती, शी डजेंट स्पीक English. वो चप्पल नहीं पहनती, she doesn't wear slippers. Next, अगर हमें क्वेश्चन पूछना है क्या वो ऐसा करती है तो हम बोलेंगे डज शी डू दिस। जैसे क्या वो English बोलती है, डज शी स्पीक English. क्या वो भागती है, डज शी रन। क्या वो लिखती है, डज शी राइट। सो ये आपको अच्छे से चार्ट डाउनलोड कर लेना है और उसकी प्रैक्टिस आप लोग कर सकते हैं। और अब हम चलते हैं, सेम ही थिंग्स हैं बट इसका फॉर्मेट अलग है, तो उसके बाद पास भी चलते हैं। So student, this is also the chart of today's class day 2, लेकिन इसमें सेंस अलग आ रहा है। इन सेंस, इन सारे ही सेंटेंसेस का सेंस है कि भाई मैं ऐसा करना चाहता हूं, वो ऐसा करना चाहती है, तुम ऐसा करना चाहते हो और हम ऐसा करना चाहते हैं। तो मैं आपका ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, जल्दी से ये वीडियो करते हैं क्योंकि प्रैक्टिस आपको करनी है, मुझे नहीं। तो मैं एक एक सेंटेंस बनाऊंगा ताकि आप सब सेंस समझ जाएं। ठीक है, सो जूम इन करते हैं और सबसे पहले चलते हैं वांट की तरफ। देखिए, अगर मुझे ये कहना है कि मैं ऐसा करना चाहता हूं तो मैं बोलूंगा I want to do this. जैसे मैं English bolna चाहता हूं तो मैं बोलूंगा I want to speak English. मैं खाना खाना चाहता हूं, I want to eat food. और अगर मैं कोई काम नहीं करना चाहता तो मैं बोलूंगा I don't want to do this, I don't want to do this. जैसे मैं भागना नहीं चाहता, I don't want to run. मैं सोचना नहीं चाहता, I don't want to think. लेकिन सही है, समझ में आया? अच्छा, अगर मुझे खुद से क्वेश्चन पूछना है क्या मैं ऐसा करना चाहता हूं, तो मैं पूछूंगा do I want to do this. क्या पूछूंगा? Do I want to do this. जैसे क्या मैं जाना चाहता हूं, do I want to go. क्या मैं खाना चाहता हूं, do I want to eat. क्या मैं English बोलना चाहता हूं, do I want to speak English. Simple हो गया। नेक्स्ट, अब हम चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। अगर हमें दूसरे के बारे में बात करनी है कि तुम ऐसा करना चाहते हो, जैसे तुम जाना चाहते हो, you want to go. तुम रुकना चाहते हो, you want to stay. तुम रहना चाहते हो, you want to live. ठीक है, अगर तुम कोई काम नहीं करना चाहते हो और मुझे कहना है कि तुम ऐसा नहीं करना चाहते, तो मैं बोलूंगा you don't want to do this, you don't want to do this. जैसे तुम पेन यूज नहीं करना चाहते, you don't want to use pen. तुम सोचना नहीं चाहते, you don't want to think. तुम बोलना नहीं चाहते, you don't want to speak. अगर मुझे क्वेश्चन पूछना है कि क्या तुम ऐसा करना चाहते हो, तो मैं पूछूंगा do you want to do this, do you want to do this. जैसे क्या तुम खाना खाना चाहते हो, do you want to eat food. क्या तुम जाना चाहते हो, do you want to go. क्या तुम बैठना चाहते हो, do you want to sit. समझ में आ गया? नेक्स्ट, अगर हम अपने बारे में बात करें, हम लोगों के बारे में बात करें, तो हम बोलेंगे we want to do this. जैसे हम बोलना चाहते हैं, we want to speak. हम आजादी हम आजादी में जीना चाहते हैं, we want to live in freedom. हम English बोलना चाहते हैं, we want to speak English. अगर हम कोई काम नहीं करना चाहते तो हम बोलेंगे we don't want to do this. जैसे हम यूज नहीं करना चाहते तुम्हारा phone, we don't want to use your phone. हम लिखना नहीं चाहते, we don't want to write. हम सोचना नहीं चाहते, we don't want to think. Simple है, समझ में आया? नेक्स्ट, अगर हमें पूछना है कि क्या हम ऐसा करना चाहते हैं तो हम बोलेंगे do we want to do this. जैसे क्या हम कपड़े पहनना चाहते हैं, do we want to wear clothes. क्या हम जाना चाहते हैं, do we want to go. क्या हम भागना चाहते हैं, do we want to run. Simple. अगर हम बात करें ज्यादा लोगों की, दे के लिए, मतलब जब बहुत सारे लोग हों तो हम उनके बारे में बात करें तो हम बात करेंगे they want to do this. जैसे वो English बोलना चाहते हैं, they want to speak English. वो सोना चाहते हैं, they want to sleep. वो सपने देखना चाहते हैं, they want to dream. अगर वो लोग ये काम नहीं करना चाहते तो हम बोलेंगे they don't want to do this, they don't want to do this. जैसे वो भागना नहीं चाहते, they don't want to run. वो जागना नहीं चाहते, they don't want to wake up. वो सोना नहीं चाहते, they don't want to sleep. Next, अगर हमें क्वेश्चन पूछना है क्या वो ऐसा करना चाहते हैं तो हम बोलेंगे do they want to do this. जैसे क्या वो English बोलना चाहते हैं? Do they want to speak English. क्या वो सोचना चाहते हैं? Do they want to think. क्या वो मेरे साथ जाना चाहते हैं? Do they want to go with me. ठीक है, समझ में। नेक्स्ट, अब हमारा जो स्ट्रक्चर है वो थोड़ा सा चेंज हो जाएगा गाइस। अब हमारा स्ट्रक्चर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा और हम लोग पहुंच जाएंगे यहां, समझ रहे हैं, यहां he wants, यहां पर वांट नहीं है, वांट्स है क्योंकि ही जो है सिंगुलर है, ठीक है, सिंगुलर पर्सन के साथ हम वांट्स यूज करेंगे। जैसे अगर मैं बात करूं कि भाई वो ऐसा करना चाहता है, जैसे वो English बोलना चाहता है, he wants to speak English. क्या बोलूंगा? He wants to speak English. वो लिखना चाहता है, he wants to write. वो सोचना चाहता है, he wants to think. ठीक है, समझ में आया? अगर वो आदमी ऐसा नहीं करना चाहता तो हम बोलेंगे he doesn't want to do this. जैसे वो English नहीं बोलना चाहता, he doesn't want to speak English. Don't want नहीं, डजेंट वांट। वो चप्पल पहनना नहीं चाहता, he doesn't want to put on slippers. वो मोबाइल यूज नहीं करना चाहता, he doesn't want to use mobile. Simple है। अगर हमें क्वेश्चन पूछना है क्या वो ऐसा करना चाहता है तो हम पूछेंगे does he want to do this. जैसे क्या वो तुम्हारे साथ जाना चाहता है, does he want to go with you. क्या वो English बोलना चाहता है, does he want to speak English. क्या वो खाना खाना चाहता है, does he want to eat food. Simple है। नेक्स्ट, अगर उसकी जगह लड़की हुई तो हम बात करेंगे does she want to do this. क्या बात करेंगे? Does she want to, जैसे she want to do this, sorry. अगर हमें कहना है कि वो लड़की English बोलना चाहती है तो हम बोलेंगे she wants to speak English. अगर हमें कहना है कि वो कैमरा यूज करना चाहती है, she wants to use camera. वो जाना चाहती है तो हम बोलेंगे she wants to go. Simple है। अगर वो लड़की ऐसा काम नहीं करना चाहती तो हम बोलेंगे she doesn't want to do this, she doesn't want to do. जैसे वो मेरे साथ नहीं जाना चाहती, she doesn't want to go with me. वो खाना नहीं खाना चाहती, she doesn't want to eat food. वो पानी नहीं पीना चाहती, she doesn't want to drink water. अगर वो लड़की करना चाहती है, पूछना है हमें क्या वो लड़की English बोलना चाहती है, क्या वो लड़की ऐसा करना चाहती है, तो हम बोलेंगे does she want to do this. जैसे क्या वो कपड़े पहनना चाहती है, does she want to wear cloth. क्या वो कपड़े खरीदना चाहती है, does she want to purchase clothes या बाय क्लोथ्स। क्या वो लड़की कपड़े धोना चाहती है, does she want to wash the clothes. Simple है। तो ये पूरा स्ट्रक्चर मैंने आपको समझाया है, I hope आपकी समझ में भी आ गया होगा। ये थोड़ा ब्लर हो रहा है, कैमरा शिफ्ट नहीं कर पा रहा है, चलिए कर लिया है जी, हो गया। तो ये सब आपको मैंने समझा दिया है। अब हम चलते हैं चार्ट नंबर थ्री पर। सेम कंडीशन है, same sentence है। And this is the chart three of day two. ठीक है, ये डे टू का चार्ट है और इस चार्ट में लाइक का यूज किया गया है, देख सकते हैं आप। और लाइक का मतलब है कि मैं पसंद करता हूं, तुम पसंद करते हो, वो पसंद करता है, मतलब कोई काम करना अच्छा लगता है तो हम बोलते हैं लाइक। जैसे अब शुरुआत कर लेते हैं, मैं ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, आपको ज्यादा स्पीकिंग करनी है, मुझे नहीं, तो मैं ज्यादा एग्जाम्पल नहीं लूंगा, टू से थ्री एग्जाम्पल लूंगा सब थ्री। तो सबसे पहले लाइक से शुरू करते हैं गाइस।
तो जैसे मुझे बोलना है कि मुझे ऐसा करना पसंद है या मुझे ऐसा करना अच्छा लगता है, तो हम बोलेंगे I like to do this. जैसे मुझे English बोलनी अच्छी लगती है, I like to speak English. मुझे जाना अच्छा लगता है, I like to go. मुझे सोचना अच्छा लगता है, I like to think. Simple है। अगर कोई काम मुझे अच्छा नहीं लगता तो मैं बोलूंगा I don't like to do this, I don't like to do this. जैसे मुझे रोना अच्छा नहीं लगता, I don't like to weep. मुझे सोना अच्छा नहीं लगता, I don't like to sleep. मुझे खाना खाना अच्छा नहीं लगता, I don't like to eat food. अगर मुझे क्वेश्चन पूछना है खुद से, क्या मुझे ऐसा करना अच्छा लगता है, तो मैं पूछूंगा do I like to do this. जैसे क्या मुझे जाना अच्छा लगता है, do do I like to go. क्या मुझे English पढ़नी अच्छी लगती है, do I like to read English. क्या मुझे English बोलनी अच्छी लगती है, do I like to speak English. Right, same condition है। अगर मुझे ये कहना है कि तुमको ऐसा करना अच्छा लगता है या आपको ऐसा करना अच्छा लगता है, तो मैं बोलूंगा you like to do this. जैसे कि भाई तुम्हें कपड़े पहनना बहुत अच्छा लगता है, you like to wear clothes. तुम्हें नहाना अच्छा लगता है, you like to take bath. तुम्हें कॉफी पीना अच्छा लगता है, you like to take coffee. अगर मुझे ये कहना है कि तुम्हें ऐसा करना अच्छा नहीं लगता, तो मैं बोलूंगा you don't like to do this. जैसे तुम्हें English बोलना अच्छा नहीं लगता, you don't like to speak English. तुम्हें सोचना अच्छा नहीं लगता, you don't like to think. तुम्हें भागना अच्छा नहीं लगता, you don't like to run. Simple हो गया। अच्छा, अगर मुझे क्वेश्चन पूछना है क्या तुम्हें ऐसा करना अच्छा लगता है, तो मैं पूछूंगा do you like to do this. जैसे क्या तुम्हें भागना अच्छा लगता है, do you like to run. क्या तुम्हें जागना अच्छा लगता है, do you like to wake up. क्या तुम्हें सुबह जल्दी उठना अच्छा लगता है, do you like to get up early in the morning. ठीक है, समझ में आया? नेक्स्ट, अगर हम बात करें हमारी कि भाई हम लोगों को ऐसा करना अच्छा लगता है, तो मैं मैं बोलूंगा we like to do this. क्या बोलूंगा? We like to do this. जैसे हमें English बोलना अच्छा लगता है, we like to speak English. हमें मोबाइल यूज करना अच्छा लगता है, we like to use mobile. हमें भागना अच्छा लगता है, we like to run. Next, अगर हमें कहना हमें ऐसा अच्छा नहीं लगता, तो हम बोलेंगे we don't like to do this. जैसे मुझे लिखना अच्छा नहीं लगता, ओ सॉरी, हमें लिखना अच्छा नहीं लगता, we don't like to write. हमें भागना अच्छा नहीं लगता, we don't like to run. हमें बैठना अच्छा नहीं लगता, तो we don't like to sit. और अगर मुझे ये कहना है कि क्या हमें ऐसा करना अच्छा लगता है, तो क्वेश्चन ऐसे पूछेंगे do we like to do this. क्या हमें शॉपिंग, कपड़े खरीदना अच्छा लगता है, do we like to purchase cloth. क्या हमें भागना अच्छा लगता है, do we like to run. क्या हमें डांस करना अच्छा लगता है, do we like to dance. समझ में? नेक्स्ट, अब हम पीपल के ग्रुप की बात करें, काफी लोग हैं जिन्हें दे बोलते हैं। अगर हमें बोलना है कि उन लोगों को भागना अच्छा लगता है, तो हम बोलेंगे they like to run. उन लोगों को मार्केट जाना अच्छा लगता है, they like to go to market. उन्हें मूवी देखनी अच्छी लगती है, they like to watch movie. अगर हमें कहना है उन्हें ऐसा अच्छा नहीं लगता, तो हम बोलेंगे they don't like to do this. जैसे उन्हें सोचना अच्छा नहीं लगता, they don't like to think. उन्हें बोलना अच्छा नहीं लगता, they don't like to speak. उन्हें पढ़ना अच्छा नहीं लगता, they don't like to read.
अगर हमें क्वेश्चन पूछना है क्या उन्हें ऐसा करना अच्छा लगता है, तो हम बोलेंगे do they like to do this. जैसे क्या उन्हें नोट्स पढ़ना अच्छा लगता है, do they like to read notes. क्या उन्हें लिखना पसंद है, do they like to write. क्या उन्हें वीडियो बनाना अच्छा लगता है, do they like to make video. Simple रहा। नेक्स्ट, इसमें केस अलग है, आपको पहले ही बता दिया है, ही के साथ लाइक नहीं आएगा, लाइक्स आएगा, डोंट नहीं आएगा, डजंट आएगा, याद रखेंगे, ठीक है। चलिए, उस लड़के को कपड़े पहनना अच्छा नहीं लगता, वो सॉरी कपड़ा पहनना अच्छा लगता है, he likes to wear clothes, he likes to wear clothes. उसे सोचना अच्छा लगता है, ही लाइक्स टू थिंक। उसे कोट पहनना पसंद है, he likes to wear coat. अगर उसे काम करना पसंद नहीं है तो हम बोलेंगे he doesn't like to do this. जैसे उसे लैपटॉप यूज करना पसंद नहीं है, he doesn't like to use laptop. उसे बोलना अच्छा नहीं लगता, he doesn't like to speak. उसे भागना अच्छा नहीं लगता, he doesn't like to run. Simple. अगर हमें पूछना है क्या उसे ऐसा करना अच्छा लगता है, तो हम पूछेंगे does he like to do this. जैसे क्या उसे घंटी बजाना पसंद है, does he like to ring the bell. क्या उसे बाइक चलाना पसंद है, does he like to ride bike. Simple हो गया। नेक्स्ट, उसकी जगह लड़की हुई तो हम बोलेंगे she likes to do this. जैसे उस लड़की को शॉपिंग करना पसंद है, he likes to do shopping. उस लड़की को मार्केट जाना अच्छा लगता है, he likes to go to market, she likes to go to market. उसे कपड़े पहनना पसंद है, she likes to wear clothes. अगर उसे पसंद नहीं है तो बोलेंगे she doesn't like to do this. जैसे उसे कार चलानी पसंद नहीं है, she doesn't like to drive car. उसे कपड़े धोने पसंद नहीं है, she doesn't like to wash the clothes. उसे बर्तन मांजने पसंद नहीं है, she doesn't like to do the dish. अगर हमें क्वेश्चन पूछना है क्या क्या उसे ऐसा करना पसंद है, तो हम बोलेंगे does she like to do this. क्या उसे बिस्तर लगाना पसंद है, does she like to make the bed. क्या उसे रोटियां बनाना पसंद है, does she like to make chapatis. Right. तो ये भी मैंने आपको चार्ट दिया गया है डिस्क्रिप्शन में, तो आप ये सारे चार्ट डाउनलोड कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, और अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए। मैं इन, इन सारे ही सेंटेंसेस की एक प्रैक्टिस क्लास लाइव करने वाला हूं जल्दी, उसका अनाउंसमेंट अपने चैनल पर कर दूंगा। जय हिंद लिख दो कमेंट में अगर आपने ये वीडियो यहां तक देखी है। Thank you so much for watching this video. अच्छे से English करते रहें, नए नए कोर्सेज शुरू हो रहे हैं, जल्दी उसके बारे में इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। Thank you so much.